शहद या अंग्रीजी में हनी इसकी मिठास पूरी दुनिया में आज प्रसिद है मगर आधुनिक्ता और टेक्नोलजी के दौर में हनी बनाने की जो परंपरा है वो आज थोड़ी सी बदल सी गई है और इसका गलत असर कई एतिहासिक परंपराओं और कला पर परा है अरुनाचल प्रदेश के 6,000 फीट की उचाई पर रह रहे है शेर्प डुकेन जंजाती आज अपने हनी हंटीं की सदियों से चली आरी प्रथा को खोने के कगार पर है एक समय हुआ करता था जब शेर्प डुकेन जंजाती जंगलों और पहारों से हनी कलेक्ट किया करती थी ये उनके समाज का एक अभिन हिसर मगर आज इस जंजाती में केवल 6 हनी हंटर्स बचे हैं और इनकी ये कला और सदियों से चली आरी प्रथा विलुक्त होने वाली है शेर्प डुकेन जंजाती की इसी खत्म होती हनी हंटिंग के कला और प्रथा को एक शॉर्ट डॉक्यूमेंटरी चाई लूपो के द्वारा प्रदर्शित किया गया है इस फिल्म को हाली में रौशनी इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म में खिताब भी मिल चुका है इस डॉक्यूमेंटरी को 2020 में दादा साहब फाल के फिल्म फेस्टिबल के बेस्ट डॉक्यूमेंटरी का खिताब भी मिल चुका है चाई का मतलब होता है honey जबकि लूपों का मतलब होता है hunters और चाई लूपों भी आरुनाचल के honey hunters की ऊपर बनाई गई एक खास documentary है आम तोर पर शेहत को मदुमक्यों के उन खोतों से निकाला जाता है जो पेर पर होते हैं मगर अरुनाचल की शेर्प डुकेन जंजाती घने जंगलों में मौजूद पहारों और उनके चटानों पर मौजूद मदुमक्खी के खोतों से शेहत को निकालती है। हाला कि अब बदलते समय के साथ उनकी ये दशको पुरानी परंपरा जो है वो धीरे धीरे खतम हो रही है। कि अनोखी और एतिहासिक हनी हंटिंग की कला और परंपरा को जीवित रखने के लिए कोई ठोस कतम उठाए। क्योंकि शेर्प डुकेन जनजाती की ये हनी हंटिंग की खास कला है और खास परंपरा है जो इस जनजाती को बनाती है अरुनाचल प्रदेश की एक बेहर खास जनजाती। और ऐसे में आउशकता है कि सरकारे इन जनजातीों की सद्यों से चली आ रही जो हनी हंटिंग की कला प्रथा है उसे जीवित रखने में सहाइता करे और व्यश्विक तोर पे इनके कला और इनके प्रथा को जो हनी हंटिंग से जुरी हुई है उसे व्यश्विक तोर पे प् कि अवानिए और अड़ कि अवा दूप कि अवायदी से लाट विए वद शुड़ कि अर ऴेका करें झाल